पर प्रब्लम क्या है वो लोग आजकल पाटिसिपेट क्यों नहीं करते हैं? देर आल डिप्रेस्ट उसर डिप्रेशन के शिकार है तो इसलिए डिपेंड करता है तो यह आपका साइकोट्रोपिक ड्रग्स है अब अब आप लोग क्या सपना देख रहे हो कि हम लोग क्लास में बदमाशी करेंगे अच्छे से नहीं पढ़ेंगे MCQs नहीं करेंगे बट फिर भी आपके गेट के बाहर रंजीत गुलेरिया, डाइरेक्टर अफ एम्स पोखरियाल, मिनिस्ट्री अफ एजुकेशन तुमारा जो Amit Sa, O Minister Narendra Modi सब लाइन में कड़े उजवला उजवला प्लीज सीट लेलो प्लीज आप एम्स का सीट लेलो प्लीज असारणी प्लीज सौंधर्या, आप अपना सौंधर्या एम्स में फैलाओ तो इस तरह से आपका लाइन लगाओगा मिनिस्टर्स लोग का तो यह क्या है इसको क्या कहते है दिन में सपने देखना ना क्या बोल रहे है आप लो बताओ तो आप इसका मतलब तो यह सब आपका हैलुसिनोजनिक एफेक्ट है तो इसका मतलब क्या है कुछ नसा कर लियो आप उड़ना शुरू कर दियो जैसे कोई आपका जैसे जो अभिशेख है वो ग्रीडी लड़का है तो वो क्या है वो देख रहा है कि KFC उसके घर के आपार बारिश हो रहा है आपको दुनिया का सच्चाई से दूर करेगा एक डुप्लिकेट दुनिया में लेकर चला जाए चले तो इसलिए यह आपका जेनरल आइडिया है अबाउट दी ड्रॉग्स नाव साइको ट्रॉपिक ड्रॉग्स चार तरका होता है रैंक्विलाइजर्स sedatives and hypnotics narcotics and stimulants तो ट्रैंक्विलाइजर्स and sedatives इनलों का काम यह तीनों का काम फर्स थ्री का काम अल्मोस्ट सिमिलर है थोड़ा सा प्लस माइनस है लाइक ट्रैंक्विलाइजर क्या करता है वो टेंशन and anxiety को डिक्रीज करता है and प्रमोट्स कामनेस and there is no sedation ओके आपको ठंडा करता है आपको शांत करता है and बट निंद नहीं आता है तो यह आपको सुलाएगा नहीं आप एक्टिव रहोगे बट आपको cool down करेगा it's okay, it's okay, it's okay मुसा, it's okay please cool down, don't complain about CSG okay, please, please तो आपको cool down करेगा तो इसलिए तो यह जो लोग है किसको दिया जाता है तो जैसे फिनोथाजाइन्स तो यह एंटि साइकोटिक ड्रग्स है साइकोटिक लोग कौन होते है वो सडनली बेठे होंगे सडनली उनको कुछ ऐसा होगा चाकु मार देंगे हैं कि नहीं पर एक बंदा है, उसे मुश्कुराहट से नफरत है, okay, they do not like a smile, आप तो जानते हो, जो स्नेहा है या सौंदर्या है लोग हरसे में स्माइल करते हैं, तो सपोज वो स्नेहा सौंदर्या के साथ बात कर रहा है, and suddenly वो स्माइल कर दी सौंदर्या या स्नेहा, अपना सौंदर्या के लिए, तो वो क्या करेगा, जो पैनोन पकड़ागा, वो ही घुसा देगा, and टपक जाएगी है लोग, तो समझ रहे हो, so that is called psychotic tendencies, meaning violent outburst of the mental eagerness, तो इस से क्या होगा, तो इस तरह के लोगों को हम शान्त करने के लिए क्या देते हैं, phenothiazines, ठीक है, उसी तरह से anti-anxiety drugs, तो basically बहुत लोग anxious होते हैं, तो बहुत ये anxiety तो बहुत कॉमनी चीज है, जैसे आप लोग हो, अभी neat result आएगा या नहीं आएगा, अभी जो लोग neat देने वाले होंगे, वो लोग ये सोच रहे होंगे, नीट होगा या नहीं होगा, अभी मुश्किल से होने वाला था, वट फिर कॉंग्रेस कैन लगा दिया, स्ट्राइक कर दिया, होगा या नहीं होगा, अगर आप दे दिये मेरा अच्छा हुआ नहीं मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो anxiety तो अल्मोस सभी किसी को होता है, तो इसलिए आप जो आरपित के जो पांच हैं, उनके मन में क्या बात चल रह होगा, अरपित किसको हां बोलेगा, तो यह सारा चीज जो है कि आपका anxiety है, तो इसलिए वो लोग वैलियम लेते हैं या डायजपैम, तो यह आपका anti-anxiety drugs होता है, और वैलियम खासकर sleep को भी induce कर सकता है, तो इसलिए दोनों में common behavior है, तो इसलिए जिसे आप for example, जो hypnotics है, यह सुला देंगे, तो अगर आप strong dose होगे, तो इवेन वो आपको सुला देगा, तो इसमें barbitrates यूज होता है, और benzodiazepines यूज होता है, चलिए उसके बाद opiate narcotics, यह बहुत common drug है, यह हमारे गाउन में भी होता है, अफीम गांजा, okay, गाह में देखो कि जो लोग हैं, तो basically males and all, जो लोग दिन भर खटते हैं, तो बोडी में थोड़ा दर दूर्द होगा, तो वो लोग क्या करते हैं, अफीम और टेला था है, मैंने जो अफीम इसोंड़ा बाल्स, ब्लैक कलर बाल्स, तो आप उसको यह सू Snuff Box, हाँ, Snuff Box आप कह सकते हो, तो इसलिए यह क्या करता है, Suppresses Brain Activity, commonly called Painkillers, and used for Cuff Relief, इसमें से कुछ Cuff Relief में भी यूज होता है, like Heroin, and Smack, and Codeine, यह Cuff Syrup में यूज होता है, ठीक है, तेको, ड्रग का मतलब क्या है, ड्रग भी एक मेडिसीन ही है, बट उसको आप बीना कुछे खाते हो, समझ रहे हो, सपोज किसी, there are patients who are given heroin, there are patients who are given morphine, ठीक है, तो यह उनके लिए बनाये गया था, तुमारे लिए नहीं बनाये गया है, तुम क्यों खा रहे हो, तो जो गर्ल्स है, गर्ल्स का फेवरीट ड्रग क्या है, कफ सिरप, तो कफ सिरप, आपको बोला गया था, दिन में दो चमझ खाओ, आप दिन में बीस बुतल पी रहे हो, तो भाई, यह तो against prescription है, तो इसलिए, medicine becomes a drug when not taken according to prescription, समझ रहे हो, तो medicine becomes a drug when not taken according to prescription, but drugs become medicine when taken according to prescription, समझ रहे हो, तो actually आज कल drug, एक slang हो गया है, पहले drug and medicine were synonyms, इसलिए आप बहुत सारे दुकानों में देखो के drug house लिखा होता है, तो वहाँ थोड़ी आपका नशे का भटिका मिलता है, तो आपका नशे का बटिका मिलता है, तो आपका नशे का बटिका मिलता है वहाँ हम लोग चोख बोड यूज करते थे, तो पांचपईस अवाला चोख, तो इतना धूर होता था, हम लोग को भी खासी होता था, प्लस वी टीज फोर 8 दु 10 आवर से डे, तो एक बबार खासी होगा न ओधीक नहीं होगा, तो इसलिए हम लोग शाम को जाके यह को इसका मतलब वो नशा नहीं करेगा बट बहुत सारे कफसरप में लिखा होगा कोडेइन इंक्लुडेड तो अगर कोडेइन है तो भया आपको बने सेडेशन होगा आपको नीद आएगा इसलिए कोडेइन पी के आप गाड़ी चलाने मत जाओ कोडेइन जो खा लेते हैं उसके बाद आप जब जाओगे ना आपको सीडी नहीं दिखेगा तो उससे क्या होगा आपको कोई एक्सिडेट्स नहीं होगा ठीक है तो नेवर डू एक्टिविटी आफ्टर तेकिंग कफ सिरप रिचिन कोडेइन तो इसलिए आप यह जो अफीम है यह कोन से प्लांट से निकलता है पॉपी प्लांट यह लिखा हुआ है तो उसका जो अन्राइट कैप्सूल सुदै कल पर्सो दिखा रहा था आपको रिया व अन्राइट कैप्सूल कहते हैं अब वो लोग क्या करेंगे जो किसान लोग उस फ्रूट में ब्लेड मार देंगे ठीक है वो आपका ब्लेड मार देंगे हाँ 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 तो इसलिए आप उसका जो कैप्सूल में हम ब्लेड मार देते हैं तो जब कैप्सूल में ब्लेड मार दोगे तो क्या होगा उसमें से लेटेक्स निकलेगा तो ये लोग रात को ब्लेड मार देंगे शाम को रात को ब्लेड मार देंगे आ जाएंगे है भर तो सुबह सो करी दिधे Image of निकल के बाः होगा चुर्पे बहुगा ये लोग क्या करेंगे कम बने के भाग है दॉद क्यों कि में दुद के बाठेर तो उसका अदर गभाघवह रहते माइन कंभल में गम नहीं रेता इडियाट वो जो लैटेक्स है वो सब चिपक जाएगा इस कंबल के साथ उज्य लगतौन ना अव तो हाव टौकलेक्ट दी लैटेक्स तो इसलिए वो कंबल के साथ वो चिपक जाता है एंद फिर ये लो घर आएंगे एंड उस लेटेक्स को हटाएंगे इसलिए वो काला काला बॉल जैसा दिखता है समझ रहे हो तो दाट इस दाट इस प्योर अफीम या ओपियम इन इंग्लिश तो अफीम को हम लोग ओपियम कहते हैं इंग्लिश में इस अफीम का जो इंग्लिश नेम है या उसका जो थोड़ा सा वो तो प्योर्ली वाइड जो देसी है तो देसी में क्या होता है उसमें नशा कम होगा नॉंसेंस जादा होगा कंबल का बाल होगा, उसका पेड का प्रड़क्स होगा, etc., etc., जो अलकालोइड है, वो बहुत कम होगा, इसलिए it is not that dangerous, समझ रहे हो, वो harmless जैसा होता है, नहीं होता है, it is not a strict, it is not a hard drug, it is a mild drug, but उसको clean करके, purify करके, हम मौर्फीन बनाते हैं, तो मौर्फीन में कौन सा, जो मौर्फीन का नाम क्यों रखा गया, after Morpheus, you know who is Morpheus, Morpheus is the Greek god of dreams, ठीक है, तो इसको खाके, आपको पूरा एकदम ऐसा लगता है, जैसे स्वर्द के आप स्वराव के साथ, आप नाच रहे हो, इसलिए आपको वो Greek god of dreams के नाम पे, इसका नाम रख दिया गया, Morpheen, आया समझ, आप यह जो Morpheen है, इसको अब यह इसमें क्या है, थोड़ा सा Alkaloid ज्यादा है, तो ओपियम से Morpheen में ज्यादा है, बट, आप इसको प्यूरिफाई किया जाता है, तो इसको प्यूरिफाई करने के लिए, हम लोग उसको असीड से धोते हैं, HCL, तो are you clean with HCL, यह जाता है, Heroine, कैशलए करने के लिए रौ इसको प्यूरिफाई थे, हॉसा है, तो अगिए and उसको प्यूरिफाउरिफार व्यूरिफाइ में गैरी ज्यूरिफाई कंवूरिफाए ते nih CNC क्वियूरिफाई क्यूरिफाई हैं, प्यूरिफाई यह च्यूरि तो यह आपका डाइसेटाइल मॉर्फीन है नाव यहां लिखा हो आप देख सकते हो डाइसेटाइल मॉर्फीन अब जब यह साफ कर रहे होंगे ना तो पूरा से HCL उड़ा तोड़ा जाएगी पड़ीवा है कि नहीं फिर वो जो निचे जो डटी HCL है उसको जब हम लोग क्र देंगे तो क्या मिलेगा उसमें से मिलेगा ब्राउन शुगर समझ रहे हो दिसकाल डाइसेटाइल मॉर्फीन हाइड्रोख्लोराइड अडर्शोड तो इसले जो प्यूरेस्ट फॉर्म है वह है है रोइन जो इंप्योर फॉर्म है वह है क्या आप स्मैक या ब्राउन है तो इन पांचों में सबसे मज़दार है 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 उसके बाद आएगा स्मैक उसके बाद आएगा मॉर्फीन उसके बाद आएगा ओपियम और सबसे बाद आएगा कोडेई इसलिए कोडेई माइल्ड होता है इसलिए काफिर अपने यूज किया जाता है समझ मैं है बट इसका जो Synthetic Variety है, पेथिदीन एंड मिथाडान, ये पूरा जटक देगा आपको. समझे रहो? ये PUREst Forms होते हैं. And ये Synthetic Forms हैं. इसका पेड से कोई relation नहीं है, इनोंने formula देखकर बनाया है. Clear? So that is why I always remember that the synthetic forms are the most dangerous because they are the most pure. So, समझे रहो? वो PUREst होते हैं. इसलिए उसका effect भी जबर्दस्त होता है. चलिए, तो समझ मैं है? So this is your heroin, this is your smack, poor man's heroin, पेथिदीन. मैं आपको इसलिए slowly-solutely दिखा रहा हूँ. ताकि आपका record हो जाएगा, तो आप घर में लिख सकते हो. अगर ज़रूर पढ़ा तो अपना बहार से आप देख सकते हैं. चलिए, आप उसका एक second concept है, जो stimulants. The fourth type of your psychotropic drug is stimulant. तो stimulant क्या करता है? यह आपके nervous system को excite करता है. इससे आप क्या होता है? वेक्फुल होते हो. एड़ एक्टिव रहते हो. जो अमारा तुमारे class में सुधिप्तो प्रियदर्सी है, वो जो पीछे बैठ रहते हैं, जो बच्चे प्रणाय हैं, इस लोग सब सुते रहते हैं class में, तो उनको थोड़ा-थोड़ा stimulant दे दो, तो फिर बले-बले घड़ेंगे. तो इसलिए आप इन लोग को, हम लोग दे देते हैं, इसमें जो natural stimulant होता है, उसमें dependence नहीं होता. तो इसे चाय है, कॉफी है, आपको नशा हो गया है, फिर अगर जरुरत पड़ा, तो आप इसको छोड़ भी सकते हो. अगर आप इसको जरुरत पड़ा, तो इसको आप छोड़ भी सकते हो. बट, जो hard drugs लोगे, तो छोड़ना असान नहीं होगा. ठीक है? So that is the concept. So if you take mild drugs, इसको छोड़ना असान है. If you take hard drugs, इसको छोड़ना मुश्किल होगा. पहले अभी सेख खा रहा होगा, फिर वो अभी सेख को खाएगा. तो इसलिए जो पेडलर्स होते हो, वो लोग क्या करते हैं? पहले आपको फ्री में किलाएंगे. आरे मार रहे यार, अरे मर्द का बच्च्चा है, मर्द लोग हर चीज़ से करते हैं. वोड़ा एक सिग्रेट फूंक ले, तो दे विल जस्ट टीज यू, अंदे विल एक्साइट यू. तो पहले कुछ दिन आरे खा ले, याद रखना किसी अमीर से पाला पड़ा था. ऐसे यादू-शादू कथा कोई कि तमको अगहा एडिक्ट कर दे वे. थोरे तमें पांच चौ दिन खाई ला, तापर तो जो कोईले दबाओ, तापर अभिसेक को पास आके वो जोरी को सर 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 करेगा. तो जैसे ही वो जोरी को सर सर करेगा, अभिसेक बोलेगा, दे, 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 तो आप, फिर बोलेगा, हाँ, तुझा अपने खर से, जो ममी का जोईलरी उठा के लिए, ठीक है? या कैश उठा के लिए, या ती-वी उठा के लिए, या फिर बोलेगा, घर उठा के लिए, समझ लेयो कि नहीं? तो अगर सब आपका सब कुछ आप दे दिये अब आप बोलो गयार मेरे पास कुछ नहीं है मैं क्या करूँ ना वही तो भाड में जा गो टू हैल मर साला तो लटने ने भीया दे दो भीया दे दो तो ठीक है चल जा उसको ये पैकेट पहुंचा किया तो आप वह आपको ड्रग पैडलर बना देगा समझ रहो कि नहीं तो अगर तुम ये पैकेट उसको दे दो गया तो ये तुमारे लिए फ्री तो आप आपको ड्रग पैडलर बना देगा तो विकॉस एवरिबड़ी नोस दे पैडलर बढ़ नया नया लोगों को तो लोग पैचानेंगे नहीं ना तो इसलिए उनका ड्रग का सेल चलेगा आप या फिर वो बोलेंगे सब्सक्राइब ड्रग पैडलिंग कर लिए थोड़ा experience हो गया पुलिस से बचने बचाने का फिर बुलेगा जा उससे हफ्ता मांके ला फिर उसमें भी experience हो गया फिर बुलेगा जा उसको मार दे तो समझ रहे हो तो ये सब काम कराएंगे तो आप क्यों कर रहे हो भी या because there is no way out because you need that packet badly because आब आपका body withdrawal symptom show करेगा which is highly painful जब तक वो नहीं लोगे तब तक body बैठने नहीं देगा so that is why the best concept of any addiction is no for the first and no till the last time तो जब भी कोई बोले तो अब स्ट्रेट आवे no बोलो आब प्रणा जो है वो ओटा को बोल रहा है अबे साले मर्द होगा ना बेटा तभी ये सब खाते है ना मर्द लोग नहीं खाते है हिजडे नहीं खाते है so what out of should say हाँ मैं हिजडा हूँ certified हिजडा हूँ तेरो को क्या दिक्कत है तेरो को बुलाय क्या मेरा बच्चा बना तो समझ रहे हो so they are trying to put you in a trap so don't fall in those traps so just like that because बुलोग आपको मीठा मीठा चीज़ बोलेंगे and आपको बोलेंगे चल भी देख ऐसा confidence आएगा लड़की छड़के आते है तो आप देखो कि हर गलाच चीज़ के लिए वो आप लोगको excite करेंगे and you know back of the mind हर एक के मन में होता है कि थोड़ा ऐसे कर लिया जाए हर लड़के के मन में होता है चलो एक लड़की को छेड़ दिया जाए हर लड़की के मन में होता है कि चलो एक लड़की को छेड़ दिया जाए तो होता है बट सभी inhibitions रहता है यह नहीं घर में क्या सोचेंगे, दोस्त क्या सोचेंगे, भाई क्या सोचेंगा, एट्सेटरा, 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 तो यह समार दोगे तो सारा इनिविशन दूर, ओके, and so on, अब देखो, इतना अच्छा हमारा बच्चा फस गया, लेकिने, and he was taken to his death also, तो, देख रहो कि नहीं, आरब पती आदमी, टॉपपर आदमी, बट देखो, नाशा का कैसे चले हो, चले, तो इसलिए stimulants जो होता है, कैफीन, कैफीन कॉफी सीड से निकलता है, तो कॉफी सीड को हम लोग क्या कहते हैं, कॉफीया अराबिका, समझ रहो, उसी तरह थियो फाइलीन, यह चाय के पत्तों से बनता है, थिया साइनेंसिस, उसी तरह थियो ब्रोमीन, यह ड्रिंकिंग चॉकलेट में होता है, जो उस प्लांट को हम कहते है थिो ब्रोमा काकाओ जो कि तुटियो ब्रोमा काकाओ से लिए प्लांते हां pakai निकलता है इसलीए फियो फाइलीन कोफी या राभी का से निकलता है इसलीए कैफीन all of them are actually modified purines देख रहे हो तो यह सब purine modifications है तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा खाली position of difference है तो there is difference in position, बाकी सब सेम है तो इसलिए बहुत books में हर चीज को caffeine लिखा होता है जिसे Coca-Cola, उसमें लिखा होगा it has caffeine, गलत उसमें caffeine नहीं होता है, उसमें cocoa होता है, drinking chocolate okay, that is theobromine, but in books or in the general man's language everything is caffeine, ठीक है, तो यह दखना, चाय में theophylline होता है according to JCRT and according to NCRT क्या होता है that is caffeine, उसी तरह से चोकले में theobromine होता है and आपका coffee में caffeine होता है, understood, so like that yes sir but यह तीनों जो addiction है, यह उतना strong addiction नहीं होता है इसको छोड़ा जा सकता है, इसलिए अगर आप exam देने जाओ before you know how to click neat, before going to exam, at least take one good chocolate don't take more, क्योंकि उसका negative effect भी होता है एक अच्छा सा dairy meal खाके चले जाओ, तो जब आप अच्छा सा dairy meal खाके जाएंगे तो थोड़ा सा mind stimulated होगा, performance आपका better होगा या फिर drink a cup of coffee, कुछ भी आप एक अच्छा चुसकी चाय लेके चले जाओ but don't take more, क्योंकि more होने से फिर diuretic effect होगा फिर सुसु निकलेगा जादा, फिर exam के जादा आप toilet करने जाओगे चले, but इन सब का बाप होता है कौन, cocaine तो इसका dry leaves and young twigs, इसको सुखा के यूज किया जादा है, it is called cocaine, तो यह आपका एक anesthetic effect दिखाता है okay, chewable, eaten या sniff कुछ भी कर सकते हो, nervous system को stimulate करता है but अगर जादा dose में लोगे, mental disorder and insanity भी कॉज कर सकता है तो आपको पागल भी कर सकता है, समझ रहो, so that is why and obviously यह addictive भी है, addictive का मतलब क्या है, आपको बार-बार मांगेगा, understand, second is crack, तो crack is another name of cocaine, okay, यह आपका smokable variety of cocaine है, इसको आप cigarette-vigret में डालके फूँक सकते हो, इसका common name है french fries, या teeth, ठीक है, उसके बाद है यह जो betel nut, गुआ-गुआ, तो यह एक again mild stimulant होता है, natural stimulant होता है, वो उस पेड को हम क्या कहते है, Ereca Catechew, तो यह जो Ereca Catechew है, उसमें से जो निकलेगा alkaloid, उसको कहा जाता है, Erecholine, ना यह जो Erecholine है, यह mild CNA stimulant है, okay, बट, इसमें हम लोग एक खोईरो डालते है, ओडिया में उसको खोईरो बोलता है, हिंदी में उसको कथा बोलता है, तो यह जो चीज है, यह क्या करता है, यह आपका reddening करता है, माउथ को, दिवारों को, रोड को, एट्सेटरा, तो इसलिए वो भी एक थोड़ा harmful product है, तो यह आपका सब natural है, महने यह सब plant products है, बट, artificial में है, यह है amphetamines, alpha, methyl, phenyle, ethyl, amine, amphetamine, amphetamine, a मतलब alpha, m मतलब methyl, ph e मतलब phenyle, यह et मतलब ethyl, यह methyl नहीं, actually ethyl है, alpha, methyl, phenyle, ethyl, amine, okay, इसका common name क्या है, pep pills, back up boys, back up, back up, आशा, back up, you can do it, don't sleep, you can do it, इसको excite क्या जारा है, वा anti-sleep, superman, neat ki goalie, iit ki goalie, यह सब इसका common names है, okay, अगर आपको neat चाहिए, इसमें से एक चाट लो, अगर आपको, क्या, iit चाहिए, इसमें से एक चाट लो, तो मिल जाएगा, but problem क्या है, यह इतना dangerous है, एक भी खाओगे, तो immediately दूसरा मांगोगे, समझे लो, if you take one, immediately you will ask for the second, तो strong cna stimulant, increases self-confidence, increases flows of ideas, decreases inhibition, okay, तो यह medically used for relief of cold, ठीक है, now, ice, ice, जो है, वो methamphetamine है, methylated derivative of amphetamine, methamphetamine, यह उसका smokable variety है, इसको भी आप cigarette में डालके फूंक सकते हो, and last में है, speedball, यह actually combination है, यह cocaine plus heroin, दोनों को साथ फूंकोगे, तो उसको speedball कहा जाता है, बले-बले, यह हमारा हो गया psychotropic drugs, तो they will alter the mood, and आपका diagram NCRT में दिया है, दो diagram, एक पूरा fully close chain diagram है, वो आपका opium का है, that is your what, उसको हम लोग क्या कहते हैं, बोलो, that is basically your opium, यह ganja, यह morphine, बट, इधर जो है, okay, sorry, opium, जो है, opium, okay, यह जो उसको ganja कहते हैं, afim, ganja, तो यह सब जो है, बट, जो दूसरा है, जो open chain है, that is your ganja, hemp products, okay, now, now, अब इसमें जो psychedelic drugs का मतलब क्या है, यह hallucinogen से, यह आपको एक अजीब सा दुनिया दिखाएंगे, it will give you a different purview, yeah, it will show you a different world, suppose आप बहुत मुश्किल में हैं, आपको दिखाएगा कि आपका सब दुख दूर हो गया, and so on, it will take you to a false world, so again, there are two varieties, natural and artificial, तो natural में आपका LSD है, that is called lysergic acid, diethalamide, mescaline, psilocybin, and cannabinoids, ठीक है, तो जो lysergic acid है, यह कहां से मिलता है, claviceps purpurea, इसको हम लोग क्या कहते हैं, argot of rye, याद है, यह सब आपको botting भी पढ़ा होना चाहिए था, in plant classification, तो argot of rye, समझ रहे हो, तो यह जो claviceps purpurea है, यह produce करता है आपका LSD, तो LSD क्या करता है, hallucinations करता है, and यह chronic psychosis कर देगा, and severe damage to CNS, अगर आप जादा लोगे, तो यह आपको पागल बना सकता है, तो a lot of people, जो जैसे सुषांत को claim कर रही है, कि मैं इसको लोगों ने पागल कर दिया है, तो she may be giving him LSD, okay, and वो खुद भी confess की है, कि वो एक-दो बार LSD ली है, ठाकि नहीं, so like that, similarly, आपका जो medical use क्या है, आपका LSD का, so यह smooth muscle contraction में मदद करता है, brain में जो migraine pain है, उसको decrease करता है, and अगर internal blood clotting होता है, उसको भी यह decrease करता है, ठीक है, that is called LSD, lycergic acid diethylamide, माइड, उसके बाद mescaline, तो यह plant होता है, लोफोफोरा विलियाम सी, तो जो लोफोफोरा विलियाम सी है, उसको peyoti cactus बोलते है, या whisky cactus, तो इसका जो fruits होता है, उसको mescals बोलते है, समझ लेओ, तो यह उनके mescals से obtain किया जाता है, तो white powdery alkaloid available as powder और gelatinized capsules or liquid, okay, taken orally या inhaled, ठीक है, तो obtained from the crowns of small spineless cactus, ठीक है, chewed by locals during religious ceremonies in Mexico, यह सब basically South Africa में है, South America, okay, causes delusions, depersonalization and hallucination, ठीक है, तो suppose आप एक अच्छे इंसान है, यह ले लोगे तो आप टोटली उल्टा हो जाओगे, you'll be a बुरा इंसान, fine, मैंने, यह आपका अस्तित्व हड़ानन करेगा, जिस तरह के आप हो, यह उस तरह का आपको प्रोजेक्ट नहीं करेगा, यह आपका बिहेवर ऐसा हो जाएगा, आप टोटली उल्टे लगोगे, समझे की नहीं, so that is a very very dangerous, these medicines, उसी तरह आपका सिलोसाइबीन होता है, सिलोसाइबीन जो है, इसको हम एक प्लांट है, that is called सिलोसाइबी मेक्सिकाना, fine, इसको हम लोग magic mushroom या sacred mushroom बोलते हैं, तो आप यह जो powder है, यह भी बहुत ही खतरनाक आपका हैलूसिनोजेन है, तो यह जो आपके जो जंगली ट्राइब्स होते हैं न, यह जो आपके जो है,